हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे fronx के बेस मॉडल में आपको क्या क्या चेंजेस मिलने वाले हैं अगर मैं कंपेयर करूं इसके टॉप मॉडल से, और उसी के साथ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं fronx के बेस मॉडल का क्या प्राइस होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं जो इसकी फ्रंट की ग्रिल है, आपको इसमें यहाँ पर क्रोम देखने को नहीं मिलने वाला। जो इसका लोगों के पास आपको ये ग्रिल मिलती है ये आपको सिंपल ब्लैक कलर में दी गई है। वहीं जो इसका टॉप मॉडल है वहाँ पर क्रोम में मिलती है। और अगर बात करूँ इसके हेडलैम्प्स की तो हेडलैम्प्स हेलोजन में होने वाले हैं, लेकिन जो इसका टॉप मॉडल है उसमें आपको एलईडी में दिए गए हैं। और फ्रंट और रियर में स्किड प्लेट आपको सिल्वर में दी गई है, जो कि आपको बेस और टॉप में दोनों में सेम मिलती है। जो इसके इंडिकेटर्स हैं ORVM से हट के फेंडर पे आ गए हैं अगर मैं टॉप से कंपेयर करूं। बाकी दोस्तों इसमें आपको स्टील व्हील मिलते हैं, उसके साथ कैप भी दी गई है। बाकी दोस्तों आप इसकी प्रॉपर लुक देख सकते हैं साइड से। और जो इसके डोर्स हैंडल्स हैं वो आपको बॉडी कलर नहीं मिलते, ब्लैक कलर के इसके डोर्स हैंडल दिए गए हैं। लेकिन दोस्तों आपको इसमें रूफ रेल्स मिल जाती हैं सिल्वर कलर की, जिससे जो इस कार की साइड सी लुक है काफ़ी अच्छी निकल के आती हैं। और अगर बात करूँ रियर से तो यहाँ रियर में भी सिल्वर कलर की स्किड प्लेट दी गई है, जैसे कि टॉप में मिलती है। बाकी जो आप कनेक्टेड टेल लाइट देख रहे हैं ये सिर्फ कॉस्मेटिक है, ये ग्लो नहीं करती जैसे कि टॉप में ग्लो होती हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर आपको डी फोगर और रियर का वाइपर देखने को नहीं मिलने वाला, लेकिन आपको यहाँ पर शार्क फिन एंटीना दिया गया है इसके बेस मॉडल से। बाकी दोस्तों आप इसकी प्रॉपर लुक देख सकते हैं। और यहाँ से दोस्तों स्मार्ट हाइब्रिड हट चुका है, आपको बेस मॉडल में स्मार्ट हाइब्रिड देखने को नहीं मिलेगा। और ना ही इसमें आपको जो वन लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन आता है वो भी देखने को नहीं मिलने वाला। और आपको मैं बताना चाहता हूँ जो fronx कार है दोस्तों ये सीएनजी में भी अवेलेबल होने वाली है, लेकिन अभी जो उसके वेरिएंट्स हैं वो लीक नहीं हुए कि कौन कौन से वेरिएंट में आपको सीएनजी मिलेगी, तो वो भी आपको मैं जल्दी बता दूंगा कि कौन कौन से वेरिएंट में सीएनजी आने वाली है। अभी सिर्फ उसको सपोर्ट किया गया है। बाकी आप बात कर लेते हैं इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो इस कार में आपको 1.2 लीटर का के सीरीज़ का डुअल वीवीटी इंजन दिया गया है, जो प्रोड्यूस करता है 89.73 PS की पावर 113 Nm की टॉर्क पर। और अगर बात करूं माइलेज की तो आपको इसमें से माइलेज मिल जाएगी 19 से लेके 21 के बीच की, लेकिन दोस्तों अभी ऑफिशियल इसकी माइलेज निकल के नहीं आई, ये सिर्फ एक्सपेक्टेड माइलेज मैं बता रहा हूँ। बाकी दोस्तों अब चलते हैं इसके इंटीरियर में। इंटीरियर दोस्तों इसका बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। तो देख सकते हैं दोस्तों ऐसा कुछ आपको इंटीरियर मिलने वाला है इसके बेस मॉडल का। डुअल टोन में दोस्तों इसका इंटीरियर दिया गया है। इसमें आपको कनेक्टिविटी के कोई भी फीचर्स देखने को नहीं मिलेंगे, ना ही यहाँ पर इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है। लेकिन जो आपको इसमें एसी दिया गया है वो ऑटोमेटिक मिलता है, जिसमें कि ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का भी फीचर दिया गया है। तो ऐसी कुछ आपको दोस्तों इसकी प्रॉपर लुक्स मिलती हैं। इसमें आपको की स्टार्ट देखने को मिलेगा, लेकिन आपको कीलेस एंट्री दोस्तों इस कार में दी गई है। एंड दोस्तों जो इसके एसी वेंट्स हैं आपको इसके टॉप मॉडल में क्रोम के मिल जाते हैं साइडों से, लेकिन इसमें आपको फुली ब्लैक में दिए गए हैं इसके एसी वेंट्स, जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड यहाँ पर जैसे कि आप इसके स्टीयरिंग व्हील पे देख सकते हैं आपको क्रूज कंट्रोल भी नहीं दिया गया है।
तो दोस्तों ये सारे फीचर हैं जो आपको इसके बेस मॉडल में मिल जाते हैं। बाकी अगर बात करूं सेफ्टी की, तो सेफ्टी के लिए आपको इसके बेस मॉडल में डुअल एयरबैग्स दिए गए हैं, बाकी ABS with EBD भी दिया गया है। एंड जो इसकी स्टीयरिंग व्हील है वो सिर्फ आप टिल्ट में ही एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट उसमें नहीं दी गई। और अब चलते हैं इसकी बूट स्पेस पर, तो इसमें आपको 308 लीटर की बूट स्पेस दी गई है। और दोस्तों जो इसकी रियर की सीट्स हैं वो आप एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको इसके रियर में यहाँ पर पार्शियल ट्रे देखने को नहीं मिलती और ऐसी कुछ आपको बूट स्पेस मिलती है। और जो स्पेयर व्हील है आपको यहाँ इसके नीचे दिया गया है। एंड अब बात कर लेते हैं ग्राउंड क्लियरेंस की, तो इसमें आपको 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। अगर ग्रैंड विटारा से कंपेयर करूं तो ग्रैंड विटारा की है 210 mm, तो आपको 20 mm इसमें ग्राउंड क्लियरेंस कम मिलती है, लेकिन जो इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है काफ़ी अच्छी मिल जाती है दोस्तों आपको अगर बाकी कार से कंपेयर करूँ। एंड आपको एक चीज़ बताना भूल गया, जो इसका इंटीरियर है उसमें आपको फ्रंट और रियर में दोनों जो इसकी सीट्स हैं उसमें आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं इसके बेस मॉडल से, तो ये भी दोस्तों इसकी काफ़ी अच्छी बात है। तो अब बात कर लेते हैं इस कार के प्राइस की, तो इसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो दोस्तों लगभग सिक्स लाख नाइन्टी थाउजेंड से लेके सेवन लाख फिफ्टीन थाउजेंड तक जा सकता है। अगर इससे ऊपर जाता है तो ये दोस्तों ओवर प्राइस कार मानी जाएगी। तो दोस्तों आपको इसका प्राइस क्या लगता है कि कितना होने वाला है, तो आप अपना प्राइस का व्यू कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ताकि बाकी दोस्तों को भी पता लगे कि कितना इसका प्राइस होने वाला है। बाकी दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.